आप सभी के चैनल में हमारे स्वागत है। और देखिए, अगर आप हमारे चैनल में नए हैं तो यहाँ पे सब्सक्राइब का लाल बटन दबा दीजिए और बेल आइकन भी प्रेस कर लीजिए ताकि आपको नए वीडियोस की सूचना मिलती रहे। आइए आगे की ओर बढ़ते हैं। आज जिसे हम इंडस्ट्रीज़ की बात करेंगे वो टेक्सटाइल से है। उस कंपनी का नाम है spl industries limited. तो पहले उसकी वेबसाइट पे एक नज़र मारेंगे, मैंने प्रॉपर देखी हुई है। देखिए, ये Established in 1994, a leading apparel export house of India, one of the largest vertically integrated knitwear plant in India. जो कढ़ाई बुनाई इसके हाथों से द्वारा जो होती है ना, उसके प्रोडक्ट्स भी ये बहुत ज़बरदस्त बनाती है। Reputed for excellent products development and design capability, incorporated as Shivalik Prints Private Limited in 1991, name change to SPL Industries. पहले ये Shivalik Prints Private Limited in 1991 तब इस नाम से जानी जाती थी और अब ये SPL Industries इन 94 में चेंज होकर इस नाम से जानी जाने लगी। Company promoted by Mister H R Gupta and Mister Vijay Jindal, a leading manufacturer and exporter of knitted fabric and knitted garments. SPL Industries Limited designs, manufactures and sells a wide range of outwear, outerwear, T-shirts, sweatshirts, polo shirts, etcetera for top and customers in the international market. अंतरराष्ट्रीय लेवल पे अलग-अलग कंट्रीज में एक्सपोर्ट भी करते हैं। Industry has 5 factories in Faridabad covering 5 lakh square feet spread over 14 acres of prime land. It employs about 4,000 people including contract labor. तो फ्रेंड्स, ये हमें आपको बताया कि ये जो inner wear, outer, T shirt कितनी ज़बरदस्त बनाती है और कपड़े और खाने पीने के धंधे में कभी नुकसान नहीं होता भाया। तो ज़बरदस्त कंपनी। अभी आपको मैंने पिछले एक वीडियो बनाया हुआ है, जॉकी ब्रांड आप देखते हैं जो फेमस है, और आज देखिए वो कंपनी कहाँ पे है। उसका नाम है कंपनी का पेज इंडस्ट्रीज़ लिमिटेड। तो उसका वीडियो लिंक भी शायद मैं यहाँ पे आपको वहाँ पे दिखेगा पॉपअप, तो आप देख सकते हैं वो वीडियोस भी। तो दोस्तों, इस कंपनी का भी जो स्टॉक प्राइस है बहुत छोटा है और मुझे इस कंपनी में बहुत अच्छा फ्यूचर नज़र आ रहा है, क्योंकि जितनी फैशन से रिलेटेड होते हैं कपड़े पहनने वहनने की बहुत डिमांड होती है, अंतर्राष्ट्रीय लेवल पे इनका बिजनेस है। तो आइए बढ़ते हैं इसके मोटा मोटी फंडल देख फंडामेंटल्स देखते हैं क्या है। ठीक है, S P L S P L industries limited B S E पे जो उसका 5 अप्रैल को 2019 को जो भाव ट्रेड कर रहा था अड़तालीस रुपये तीस पैसे, और 52 वीक लो बनाया था इसने बाईस रुपये पाँच पैसे, हाई था 74 रुपीज़। और सेंटीमीटर में होल्ड 100% लोग कह रहे हैं hold, hold it, hold it. देखिए मार्केट कैप है 142 करोड़ की, और इसका मतलब ये जो है हम्म, हम स्टैंड अलोन के वो चार्ट देख रहे हैं। मार्केट कैप है इसके 142 करोड़ छियासी लाख की, अड़सठ लाख की सॉरी। अर्निंग पर शेयर है नाइन पॉइंट सिक्सटी फाइव, नौ रुपये पैंसठ पैसे एक शेयर पे इसकी कमाई है, ज़बरदस्त। पी है इसका पाँच का, five point ten, five point one zero और इंडस्ट्री पे देखिए फिफ्टी का है, फिफ्टी पॉइंट नाइन जीरो की, तो इंडस्ट्री से कितनी कम है। बुक वैल्यू 15.30 की और डिविडेंड, डिविडेंड नहीं पे करती। एनीवेज फेस वैल्यू है दस की और प्राइस टू बुक है थ्री पॉइंट टू टू की और डिलीवरेबल है फोर्टी टू परसेंट के आसपास। ये देखिए टोटल जो इनका कर्जा, कर्जा कितना मामूली सा है। एक माइक्रो कैप कंपनी जहां ये लोग पैसे ले लेके, उधार ले लेके अपना बिजनेस व्यापार फैलाते हैं, लेकिन हम देखिए कर्जा देख रहे हैं, तो चलो कंसोलिडेटेड में भी देख लेते हैं। चलिए कंसोलिडेटेड हम अगर देखते हैं तो यहाँ पे पचासी करोड़ का फिर भी कम है और टोटल डेट जो स्टैंड अलोन के जो रिजल्ट्स हैं उसमें दिखा रहा है बैलेंस शीट पे ढाई करोड़ का। और हम दोनों से कंपेयर करेंगे कंसोलिडेटेड के, अच्छा स्टैंड अलोन के उपलब्ध हैं। ये देखिए <clears throat> सॉरी, जो नेट सेल्स थी मार्च 18 में 31 करोड़ की, वो जून 18 में 28 कम हो गई, लेकिन सितंबर 18 में बेहतरीन थी 49 करोड़ की और दिसंबर 18 में फिर भी यहाँ पे 40 करोड़ की रह गई। और ऑपरेटिंग प्रॉफिट में जो मार्च 18 में 5 करोड़ के आसपास थी, वही जून 18 में 7 करोड़ 45 लाख की होगी और सितंबर 18 में 8 करोड़ 78 की और दिसंबर में भी यहाँ पे थोड़ा डाउन साइड दिखा रहे हैं स्टैंड अलोन के रिजल्ट्स में 7 करोड़ सैंतालीस लाख। नेट प्रॉफिट में जहाँ मार्च 18 में 5 करोड़ छियासठ लाख की थी, वहाँ जून 18 में 6 करोड़ उनसठ लाख और सितंबर 18 में 9 करोड़ 6 लाख और दिसंबर 18 में 6 करोड़ सड़सठ लाख। नेट प्रॉफिट में थोड़ी डाउन साइड है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। देखिए एवरेज क्वालिटी कंपनी है, management risk, growth, capital structure के बेसिस पे। सेल्स ग्रोथ है 28.57% की, अच्छी बात है। EBIT growth है 33.29% की, ये भी अच्छा है। और पी देखिए हम देख ही चुके, आरओसी है 29.37% की और आरओई है 32.49% की। तो आरओसी और आरओई भी हमें यहाँ पे ज़बरदस्त दिख रहा है और स्टॉक अभी वैल्यूएशन अट्रैक्टिव दिखा रहा है यहाँ पे, तो ऑब्वियसली अभी यहाँ पे बनता है कि इसमें खरीदने लायक है और फाइनेंशियल ट्रेंड पॉजिटिव है, स्कोर इज 17। रिटर्न्स देखिए मोस्टली ग्रीन में ही देखें, 10 सालों में 748% का रिटर्न, 5 सालों में बेहतरीन 700% के आसपास का रिटर्न, 4 सालों में करीब तीन सौ बयासी मतलब 400% के आसपास ही पहुंच रहे हैं।
और तीन सालों में 110 परसेंट की रिटर्न, दो साल में भी 92 परसेंट की रिटर्न, वन ईयर में तो ज़बरदस्त 93 परसेंट की रिटर्न, ईयर टिल डेट में 26 माइनस नेगेटिव रिटर्न है, लेकिन सिक्स मंथ में फिर इसने बाउंस बैक किया और 17 परसेंट करीब 18 परसेंट के आसपास है। और थ्री मंथ्स में भी यहाँ पे डाउन साइड है, वन मंथ में भी टू परसेंट की डाउन साइड है, वन वीक में फिर से इसने बाउंस किया हुआ है, तीन थ्री पॉइंट थ्री टू परसेंट के अपसाइड है, वन डे में भी one point five eight percent की अपसाइड है। और हम इसके एनुअल देख लेते हैं रिजल्ट्स स्टैंड अलोन के। हाँ, ये देखिए मार्च सत्रह से मार्च अठारह में देखिए अठारह दशमलव फोर फोर परसेंट की अपसाइड है नेट सेल्स में, और ऑपरेटिंग प्रॉफिट में देखिए दो सौ तेरह पर, दो सौ तेरह परसेंट के आसपास ज़बरदस्त, और नेट प्रॉफिट में भी देखिए दो सौ इकहत्तर परसेंट की अपसाइड है और मार्जिन भी अच्छे दिख रहे हैं, two point six zero percent की अपसाइड है। और प्रमोटर्स के पास ज़बरदस्त होल्डिंग है sixty eight point seven three percent की, और एक भी शेयर गिरवी नहीं है। और म्यूचुअल फंड और एफ I S ने खैर इसमें पैसे नहीं लगाए, छोटे स्टॉक हैं, माइक्रो कैप कंपनी है, और इंडिविजुअल इन्वेस्टर्स ने यहाँ पे सत्ताईस परसेंट के आसपास ज़बरदस्त। टेक्सटाइल से प्राइवेट 1991 से इंसेप्शन है और डिविडेंड इन्होंने 2007 में लास्ट टाइम दिया था, तब से नहीं पे कर रहे हैं। आशा है कि भविष्य में अगर एक कंपनी प्रॉफिट में आएगी और इस हिसाब से फंडामेंटल पॉजिटिव दिख रहे हैं, फाइनेंशियल ट्रेंड, तो मुझे देना चाहिए, लेट्स सी. और माइक्रो कैप कंपनी है और अपनी इंडस्ट्री में 62 मतलब बासठवें नंबर पे है। तो फ्रेंड्स आपने अभी देखे यहाँ पे पी भी देख लिया हमने, ईपीएस भी देख लिया, तो मुझे क्यों लग रहा है इसके ब्रांड्स पे जो इसके कपड़े हैं, जो इसका एक्सपोर्ट का काम है, उस हिसाब से मुझे लग रहा है कि अभी जो इसका प्राइस है बहुत ही छोटा प्राइस है, जिस हिसाब से कंपनी की आय है अड़तालीस रुपये के आसपास अभी ट्रेड कर रहा है। तो कुछ शेयर्स आपको ज़रूर लेके रख लेने चाहिए भविष्य के लिए, क्योंकि हो सकता है कि ये कभी भी भागने लगे तो आपको अच्छा रिटर्न दे के जाएगी। और ऐसे जो फैब्रिक होते हैं, जो, जो कढ़ाई बुनाई वाले जिनकी बहुत डिमांड होती है, डिज़ाइनर्स क्लॉथ जिनको कहते हैं, तो ज़बरदस्त इसमें कंपनी में कभी भी बाढ़ आ सकती है, कभी भी आपका पैसा भागने लगेगा, कमा, कमा के देने लगेगी। तो मैं यही कहूँगा कुछ स्टॉक्स अपने, आप अपने पोर्टफोलियो में इस टेक्सटाइल सेक्टर में भी ये ज़बरदस्त कंपनी है, आपको कुछ शेयर्स लेके रखने चाहिए जिस हिसाब से आपने अपने पोर्टफोलियो में डिसाइड किया हो जितना परसेंट आप टेक्सटाइल सेक्टर में डाल सकें। तो फ्रेंड्स मैं एक, एक डिस्क्लेमर देना चाहूँगा कि ये एजुकेशनल पर्पज़ से एक वीडियो है और कोई भी स्टॉक खरीदने या बेचने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर ज़रूर मशवरा कर लें। Thanks for watching this video.